हेलो फ्रेंड्स, आइए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या कहते हैं, the average of five consecutive integer starting with m is n. What is the average of six consecutive integer starting with m plus two? तो हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि फाइव consecutive integer है जो m से स्टार्ट कर रहा है, तो उसका Average क्या दे रखा है, उसका Average दे रखा है n। ठीक है, क्वेश्चन में हमसे क्या पूछता है कि अगर m plus two से इंटीजर स्टार्ट हो तो ऐसे सिक्स consecutive integer का क्या Average होगा, ये हमें क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो m से स्टार्ट होते हुए फाइव consecutive integer है उनका n से क्या रिलेशन है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि फाइव consecutive integer लिखते हैं जो m से स्टार्ट हो रहे हैं। तो सबसे पहला क्या हो जाएगा, m हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा, m plus one होगा, फिर m plus two होगा, फिर m plus three होगा और फिफ्थ क्या होगा, m plus four. ठीक है, इसका Average हमें क्या दे रखा है, Average दे रखा है n। ठीक है, अगर हम इस इन नंबर्स का Average फाइंड आउट करना चाहें तो क्या होगा, इनका सम करना पड़ेगा, sum divided by number of observations. ठीक है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, तो सम क्या आने वाला है, फाइव टाइम्स तो m है, m एक दो तीन चार पांच, तो फाइव एम तो ये हो गया, प्लस जो नंबर्स है न्यूमेरिक वैल्यू वो कितनी है, वन और two three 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 six और ये फोर टेन, और ये डिवाइड कितने से हो जाएगा, कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो है फाइव। It means ये जो हो गया ये कितने के बराबर Average दे रखा है, यहाँ n के बराबर दे रखा है। ठीक, तो फाइव से ये फाइव कैंसिल हो जाएगा और ये टेन कैंसिल होगा तो यहाँ टू आ जाएगा। It means कि m plus two कितने के बराबर है, n के बराबर, और m कितने के बराबर हो जाएगा, n minus two के बराबर हो जाएगा। ये एक इक्वेशन या एक रिलेशन हमें मिल गया। ठीक है, अब क्वेश्चन में हमें फर्दर क्या कह रहा है कि अगर m plus two से इंटीजर स्टार्ट हो, यहां से स्टार्ट हो, ठीक है, तो उसका Average क्या आएगा। तो हम लिख लेते हैं m plus two, m plus three, m plus four, m plus five, ठीक है, m plus six और m plus seven, एक दो तीन चार पाँच छः, छः इंटीजर हो गए जो m plus two से स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, अब हमसे पूछ रहा है कि इसका Average फाइंड आउट करो। तो Average फाइंड आउट करने के लिए क्या करना होगा, हमें Average फाइंड आउट करने के लिए सम चाहिए हमें, और क्या चाहिए, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन चाहिए। ठीक है, तो सम इस केस में क्या आने वाला है, हम इनको इसको सम कर लेंगे, कितना हो जाएगा, छह बार तो m है, एक दो तीन चार पाँच छह, तो सिक्स एम आ जाएगा, प्लस ये जो न्यूमेरिक वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, सेवन और सिक्स कितना हो जाएगा थर्टीन, और फाइव कितना हो जाएगा एटीन, फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू, थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और टू ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, डिवाइड करेंगे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस टोटल कितनी है, सिक्स है। इस सिक्स से अगर हम इसको सिंप्लीफाई करना चाहें तो कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ये थ्री से टू टाइम्स होगा और ये थ्री से टू टाइम्स होगा, यहाँ पे कितना टाइम्स जाएगा, नाइन टाइम्स जाएगा। ठीक है, तो अब हमें क्या मिल रहा है, two m plus nine by two. अब हम क्या करेंगे, हम इस इक्वेशन में two m plus n by two m plus nine by two में m की वैल्यू पुटअप कर देते हैं। ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, two n minus two plus nine by two, ये ठीक है। अब ये वैल्यू पुटअप कर दी तो हम ये टू को अंदर ले जाते हैं, ये क्या हो जाता है, two n minus four plus nine by two, that is two n, ये माइनस फोर और प्लस नाइन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा five plus five by two. ये हमारा क्या आ जाएगा, ये हमारा Average आएगा सिक्स कॉन्जिक्यूटिव नंबर का, जो स्टार्ट कर रहा होगा किसके साथ, m plus two के साथ।